लूट खसूट का बाजार गर्म था। इस गर्मी में इजाफा हो गया जब चारों तरफ आग भड़कने लगी। एक आदमी हारमोनियम की पेटी उठाए खुश खुश गाता जा रहा था। जब तुम ही गए परदेस लगाकर ठेस ओ पीतम प्यारा, दुनिया में कौन हमारा। एक छोटी उम्र का लड्ड का झोली में पापड़ों का अंबार डाले भागा जा रहा था। ठोकर लगी तो पापड़ों की एक गड्डी उसकी झोली में से गिर पड़ेढी। लडे डेका उसे उठाने के लिए झुका तो एक आदमी जो सर पर सिलाई की मशीन उठाए हुए था उससे कहा, रहने दे बेटा, रहने दे, अपने आप भुन जाएंगे। बाजार में ढब से एक भरी हुई बोरी गिरी। एक शख्स ने जल्दी से बढ़कर अपने छुरे से उसका पेट चाक किया। आंतों के बजाय शक्कर, सफेद सफेद दानों वाली शक्कर उबल कर बाहर निकल आई। एक आदमी कुर्ते के बगैर था। उसने जल्दी से अपना तहबंद खोला और मुट्ठियां भर भर उसमें डालने लगा। हट जाओ, हट जाओ। एक तांगा ताजा ताजा रोगन शुदा अलमारियों से लदा हुआ गुजर गया। ऊंचे मकान की खिड़की में से मलमल का थान फर D D H F D D ढाता हुआ बाहर निकला। शोले की जबान ने हौले से उसे चाटा, सड़े डक तक पहुंचा तो राख का ढेर था। पूं पूं। मोटर के हॉर्न की आवाज के साथ दो औरतों की चीखें भी थीं। लोहे का एक सैफ दस पंद्रह आदमियों ने खींचकर बाहर निकाला और लाठियों की मदद से उसको खोलना शुरू किया। काउ एंड गोट। दूध के कई टीन दोनों हाथ पर उठाए अपनी ठोरी से उनको सहारा दिए एक आदमी दुकान से बाहर निकला, बाजार में चलने लगा। पुलिस को बाजार खाली नजर आया, लेकिन दूर धुएं में मलफूफ मोटर के पास एक आदमी का साया दिखाई दिया। पुलिस के सिपाही सीटियां बजाते उसकी तरफ लपके। साया तेजी से धुएं के अंदर घुस गया। वे कूदा और भागने लगा। उसकी पीठ पर वजन था, मामूली वजन नहीं, एक भरी हुई बोरी थी, लेकिन वो यूं दौड़ा रहा था जैसे पीठ पर कुछ है ही नहीं। सिपाही हाँपने लगे। एक ने तंग आकर पिस्तौल निकाला और दाग दिया। गोली कश्मीरी मजदूर की पिंडली में लगी, लेकिन एक ही झटके से बोरी उठाई और पीठ पर डालकर फिर भागने लगा। सिपाहियों ने सोचा, जाने दो जहन्नम में जाए। एकदम लंगदाता कश्मीरी मजदूर लद्दकडाया और गिर पड़ा। बोरी उसके ऊपर आ रही। सिपाहियों ने उसे पकड़ डाल लिया और बोरी समेत ले गए। रास्ते में कश्मीरी मजदूर ने बारहा कहा, हजरत, आप मुझे क्यों पकड़ देती है? मैं तो गरीब आदमी होती, चावल की एक बोरी लेती, घर में खाती, आप नाहक मुझे गोली मारती। लेकिन उसकी एक न सुनी गई। थाने में भी कश्मीरी मजदूर ने अपनी सफाई में बहुत कुछ कहा। हजरत, दूसरा लोग बड्ढा बड्ढा माल उठाती, मैं तो फकत एक चावल की बोरी लेती। हजरत, मैं तो गरीब होती, हर रोज भात खाती। जब वो थक हार गया तो उसने अपनी मैली टोपी से माथे का पसीना पोंछा और चावलों की बोरी की तरफ हसरत भरी निगाहों से देखकर थानेदार के आगे हाथ फैलाकर कहा, अच्छा हजरत, तुम बोरी अपने पास रख, मैं अपनी मजदूरी मांगती, चार आने।